हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी नर्सिस पर फ्रेंड्स इस समय हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लेकर आपके सामने हाजिर हुए हैं हिमाचल प्रदेश सरकार ने हिमाचल प्रदेश करमचारी चैन आयो का अस्तित् नजर राज्य सरकार ने हिमाचल प्रदेश करमचारी चैन आयोग हमिरपूर को ततकाल प्रभाव से भंग करने का निर्ने लिया है इस बारे में आज ही अधिसूचना भी सरकार की और से देरशाम को जारी की गई इसके अलावा मुख्यमंत्री ने करमचारी चैन आयोग को लेकर क्या बाते कही और यहां पर जो स्टाफ है उसका क्या होगा और आगे जिन जिन के लिए रोल नंबर इशू हो चुके हैं उनकी परिक्षाएं कैसे होगी इस बारे में आपको हम तमाम जानकारी देंगे आईए देखते हैं मुख्यमंत्री ने क्या कहा आप सब को पता है कि हमाचर परदेश स्बोर्डिनेर्ट सेलेक्शन बोर्ड जो था उसको निलंबित किया गया था हमिर्पूर में इस चायन योग में जो भरतियां हो रही थी उस पर धांदली पाई गयी थी और उसको हमने जब निलंबित किया उसके बाद उसकी इंक्वेरी हमने एक आईएस ओफिसर अभिशीएक जैन जो सक्ट्री एजूकेशन थे उनको सौंपी जो डिपार्टमेंटल के द्वारा इंक्वेरी की जानी थी और हमारे बिजिलेंस में जो आईजी है उनको हमने ये इंक्वेरी सौंपी मुझे बड़े दुख के साथ कहना बढ़ रहा है कि जो करमचारी चैन योग था हमिर्पूर में उसमें पिछले तीन साल से इस पेपर लिक के मामले हो रहे थे पेपर बिक रहा था और पेपर बिकने के साथ कुछ लोगों को ही पेपर बेचा जाता था और ये पेपर बेचने का धंदा पिछले तीन साल से चल रहा था और जो अभी पेपर हुए हैं उनके विशे में विशकायते प्राप्त हुई हैं हमाचल परदेश सरकार के सभी अधिकारी और इंक्वैरी टीम ने तत्यों को पाया इस सदार पर आज जब सुबा फाइल मेरे पास आई उस पर हमने ये फैंसला किया है कि हमाचल परदेश करमचारी चैन यो आयोग जो की निलंबित किया गया था उसको भंग कर दिया गया है उसकी कारेपनाली को खतम कर दिया गया है और जब तक उसमें जो एक्जामिनेशन हुए जिनके परणाम नहीं निकले हैं और जिनके परणाम निकले हैं जो भी और बविश्या में एक्जामिनेशन होने हैं कईयों को रोल लंबर चले गए हैं और जिनका रिजर्ट निकल गया है उन सारे मामलों को हमाचल परदेश पब्लिक सर्विस कमिशन जो यहां एक्चेस का टेस्ट लेता है उसमें स्थाना अंत्रित तुरूंत प्रभाव से कर दिया गया है यनिकी जिनके रिजर्ट निकल गया है उसके आगे के डाकुमिटेशन जो चेक होने हैं वो अब हमाचल परदेश पब्लिक सर्विस कमिशन करेगा और जिनके जो अगले एक्जाम्स होने हैं उनको भी हमाचल परदेश पब्लिक सर्विस कमिशन करेगा और यह तब तक करता रहेगा जब तक कि वहां कोई alternate के रूम में या testing agency के रूम में जो हम national testing agency का अध्यन कर रहे हैं जो national level पर recruitment करती है उनके सबी पहलों की हम जाल परताल कर रहे हैं जब तक कि उसका गठन नहीं किया जा सकता है इस दिए जो भी करमचारी हमारे हमीरपूर में कारेरत थे उनको सब को surplus रूट में डाल दिया गया है surplus पूल में डाल दिया गया है और उनको कहा गया है कि आप आप अपनी किस विभाग में दूसरे विभाग में जाना चाहते हैं उसकी option हमाचरपरदेश सरकार में वो लिख कर देंगे मेरा ये मानना है जब किसी संस्ता पर उंगली उठती है और inquiry के बाद ये पाए जाता है कि इस संस्ता पर उंगली उठी है और paper बिके हैं उस संस्ता की विश्वस्तनियता पर सवाल खड़ा हो जाता है और इस परकार जब तथ्या पूरे हमें मालुम हुए और पूरे तथ्यों के अधार पर आज ही हमने हमाचरपरदेश जो हमीरपूर में चाहिन योग है उसके पूरी inquiry करने के बाद ये पाया कि हाँ टॉप से लेकर बॉटम तक लोग शामिल थे और इस दिश्ट्री कौन से हमें ये कड़ा फैसला लेना पड़ा है और हम हमाचल के जितने युवा है हमने पहले भी कहा है कि अब आपकी प्रिक्षा हैं जो अभी जब तक जो जिनके रोल उंबर चले गए हैं वो हमाचल परदेश पब्लिक सर्विस कमिशन लेगा और जिनके रिजल्ट निकल गए हैं उनकी डाकुमेटेशन की जो चेकिंग है वो भी हमाचल परदेश पब्लिक सर्विस कमिशन द्वारा ली जाएगी और जो आगे इंटर्विव होने हैं उन इंटर्विवों को भी जब तक की नई एजंसी नहीं आ जाती हमाचल परदेश पब्लिक सर्विस कमिशन ही लेगा देखें डिपार्टमेंटल इंक्वार इनक्वारी भी होगी है और दूसरी इनक्वारी भी टाइम बॉर्ण मैनर्ज में आ गही है जो भी लोग इनवाल्व है उनके खराफ इनक्वारी चल रही है कुछ को अरेस्ट कर लिया गया है और उसके बाद हमने ये पाया कि हमें क्या फैसला करना है युवाओं के साथ धोक खाना हो जो भी चैन योग होता है जिसमें युवा हमारे नौकरी के लिए बैठते हैं सरकारी नौकरी के लिए बैठते हैं ग्री माबाब के बेटे का एक इच्छा होती है कि वो सरकारी नौकरी लगे जब उसके मन में ये भावना आती है कि मेरे पढ़ने लिखने के बाब प्वजुद भी चैनियोग से पेपर लीक होते थे पेपर बिखते थे ये सारी रिपोर्ट आने के बाद हमने इस करमचारी चैनियोग को भंग करने का फैसला किया है इसका अस्तितव अब नहीं रहेगा मैं ये भी बताना चाहता हूं के खिलाब इंक्वारी के आज ही हमने ज जो करमचारी लगे हैं क्या उनके भी जांच की जाएगी जिस्तास अपने उसमें कुछ एक करमचारियों का हमने वेरिफिकेशन चल रही है नेक्स्ट लिस्ट में जो अगर बाइचान कोई नोकरी लग गया है उस दिश्टी कौन से अगला फैसला किया जाएगा जो पहली रपोर्ट आई है उसमें तो हमें क्योंकि आगे आने वाले समय में हमारे परदेश में काफी रोजगार के अपसर निकल रहे है कई भिवागों की नोकिया निकल रही है उस दिश्टी कौन से हमने सोचा कि अभी तो पहले इस करमचारी चैनेों को भंग कर दिया ज पहले तो इस दिश्टी कौन से कारे क्या जा रहा है और कई चीजें सामने आई है जो मैं आपको डिस्क्लूज नहीं कर सकता वह इंक्वारी का मैटर है और हमने एक्शन लेने के लिए जो हमारे बिजिनेंस के अधिकारी है उनको कह दिया है तो फ्रेंट्स यह थी मुख्य आपके सामने नोटिफिकेशन जारी की गई है जिसमें आप साब बताया गया है कि क्या अनिमे टाय पाए गई थी और अब इसे कैसे भंग कर दिया गया है और आगे की विवस्ता क्या रहेगी इसी तरह के अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी नुए कीजी थेंक यू